नहीं जी नेवर डेरा में कोई वेलफियर का काम ऐसा नहीं होता जो डेरा के फालवर्स को फोकस करके किया जाए जितने भी वेलफियर के काम है उसमें फोकस आम जनता होती है नमश्कार दोस्तों अफेक्ट टाई में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे इंसानियत के बारे में इंसानियत की सोच के बारे में आज हम एक ऐसे कैम का कवरेज करने के लिए पहुंचे हैं यहाँ पर नीडी पीपल्स को विल्कुल फ्री में ये फसिलिटीज दी जाती है पिछले कई सालों से लगबग 11-12 सालों से ये कैम लगाया जा रहा है पब्लिक के लिए सुसाइटी के लिए इंसानियत के लिए ये कैम्प की संस्ता के द्वारा लगाया जा रहा है क्या-क्या फसिलीटीज यहां पर मिलती है और आज तक कितने लोगों ने इस कैम्प का फायदा उठाया है ये तमाम जानकारी हम जो यहां पर डॉक्टर है जो काफी सालों से यहां पर अपनी सर्विसिस भी दे रहे हैं और जो हमारे साथ जुड़ेंगे उनके साथ आपको सीधी बातचीत करवाएंगे ये देरा सचा सोधा के तरफ से पुझ गुरू जी ने मानुता पर बहुत बड़ा उपकार किया है जब ये कैम्प शुरू किया गया था उसका ध्यान पोलियो पर फोकस था क्योंकि उस वक्त पोलियो से विकलांग बहुत ज़्यादा लोग थे तो उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए पोलियो की विकलांगता के लिए रखा गया कि समाज को समाज में जिन भी भी बिमारियों का जिन भी प्राब्लम्स की उसको गुरू जी अपार रहमत करके दूर करते हैं तो ये gardens थार्टींथ कैंप है जो आज लग रहा है विकलांगता कैम्प को निवारन कैम्प सारी सहुल्टें फ्री है आप्रेशन फ्री है खाणा फ्री है रहना फ्री है किसी भी तरह की कोई पेयमump नहीं है वोलन्टियस असमचाब करेंगे हैं जो स्टाफ है काोश इक्सपूर्ट स्टाफ इसमें काम करेंगे और जो सोचल वेल्फिर के जो हमारे greenness के सेवादार है, वो इनको लाने में, इनको संभालने में, इनके खाने के लिए, उनके लिए वो सेवा करेगा. नई जी, never, डेरा में कोई welfare का काम ऐसा नहीं होता, जो डेरा के followers को focus करके किया जाए, जितने भी welfare के काम हैं, उसमें focus आम जनता होती है, टोटल समाज होता है, ऐसे ही इसमें भी, टोटल समाज में से, जो भी विकलांग हैं, चाहे वो किसी भी disease से हैं, वो focus सब उनका है, उनको ये help दी जा रही है, गुरुजी की, किरे पासे. Thank you, Dr. You're welcome.